करमे नींजा मैशने जा रहा हूं में आज में जा रहा हूं उतना important नहीं है सिर्क उसका definition और समाजना पड़ेगा कि friction dropping होता है जो इंचा विच में चार्ज ट्रांसफर लूज और गीन का वज़ा से चार्ज गीन किसी में ट्रांसफर होता है चार्ज और charging by conduction और charging by induction मैं समझाने जाऊंगा अब है मैंने भी कहीं से समझानी है अभी हम भी 12 plus 12 में है और electrostatic chapter में दोनों का यूज है method of charging और method of by induction और conduction के बारे में तो firstly मैं method of how to charge a body by conduction समझाने जा रहा हूँ तो तो इसमें हम charging by conduction समझने जा रहे है तो अगर आपको कोई पी neutral body को conduction प्रोसेस से चार्ज करना है तो आपको उसमें charge body touch करना पड़ेगा जिससे उसमें क्या होता है वह ही वाला charge जो होता है वह उसमें transfer हो जाता है body में जो charge body का charge होता है वह वाला तो इसमें हम देखने जा रहे charging by conduction कैसे होता है आपको समझा रहे है तो इसके रहे पार देखना है मानिए यह neutral body है neutral body मतलब इसमें plus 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 और minus charge same है तो equally distributed है इसमें बस net charge zero होता है net charge zero होता है तो यह neutral body है इसको हम लोग को कंडक्शन प्रोसेस से charge करना है तो हम लोग को इससे touch होके एक्षू charge body को लाना पड़े है तो मानिए हम positively charge body इससे touch कर रहे है तो यह charge क्या होगा यह neutral body में move होगा तो यह जो body में move होगा charged और यह भी body positively charge हो जाए क्योंकि यह body इसमे पॉजिटीव आयन ज्यादा है तो यह body positive में charge रहता है मानिए इसमें पहले neutral body था तो इसमें पहले electron था 2 negatively charged electron था और positively charged 2 electron था तो 2 plus करके net charge हम लोग कर 0 हो रहा था तो अगर जीरो हो रहा था तो अगर हम लोग इसमे plus positively charge और plus कर दे तो यह body positively charged हो रहे है वैसे इसमें 2 electron positively चाहता है तो यहसे charging by conduction होता है झाहता है